नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Dhanlaxmi Bank Ltd. इस स्टॉक 44.30 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 0.41% का अप मूव दिया है। मार्केट कैप है इसकी 1125 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग जीरो है, बुक वैल्यू 38 है, डिविडेंड ये स्टॉक देता नहीं है एंड फेस वैल्यू 10 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो स्टॉक 50 एंड 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशो की बात करें तो पी रेशो मीडियन से छोटू सी ऊपर है। फाइव इयर्स के टाइम स्पैन पे एंड वन मंथ के टाइम स्पैन पे भी देखें तो मीडियन चेंज हो गया एंड छोटू सी ऊपर है, तो कोई दिक्कत परेशानी की बात नहीं है। अभी के लिए देखते हैं हम इसका सेल्स एंड मार्जिन, तो वो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन हमारा हंड्रेड पे इंटैक्ट है and revenue quarter on quarter छोटू सा डिक्रीज हुआ था। होपफुली ये रिकवर कर जाएगा क्योंकि यहाँ पे ये क्वार्टर फोर में भी था एंड, uh, चलो क्वार्टर फोर का तो क्या ही, सॉरी क्वार्टर फोर नहीं, <laughs> I am so sorry, stage four पे था, एएसएम की सर्विलांस में था, पर उसका रिजल्ट के ऊपर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। But provision and contingency and everything मैंने काफ़ी डिटेल में मेंशन करी हैं, डिटेल में डिस्कस भी करी हैं उसमें, uh, जो इसके, uh, रिजल्ट के रिजल्ट आउट की वीडियो है, तो आप देख सकते हैं इफ़ यू वांट। अभी के लिए आगे हम इसके चार्ट पे, चार्ट पे देखिए ये हम टारगेट लेके चले हैं इसके इस मंथ के एंड के, मतलब इस ट्रे-, इस ट्रेडिंग वीक के एंड के एंड इस क्वार्टर के एंड के, जो कि मंथ भी एंड हो रहा है, ट्रेडिंग वीक भी एंड हो रहा है एंड क्वार्टर भी एंड हो रहा है, हमारे तीनों चीज़ें। तो उसके एंड के हम टारगेट लेके चले हैं एंड उसको अचीव करने के लिए हमें 9.74% के मूव की ज़रूरत है। अब देखिए हमने, अ, लास्ट एनालिसिस में भी ये बात करी थी कि ये जो रेजिस्टेंस है इसकी, जो कि है, अ, 44.54 पे, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इसको पहले भी बहुत स्ट्रांगली यहाँ पे फेस किया गया है एंड अभी भी यहाँ पे काफ़ी टाइम तक ये कंसोलिडेट करता रहा था। इस पैटर्न इसमें फिर से इसने कंसोलिडेट किया, यहाँ पे फिर से इसको थोड़ी सी मशक्क़त आई, अब फिर से इसको मशक्क़त यहाँ पे आ ही रही है। ऊपर गया था, सस्टेन नहीं कर पाया, अब फिर से ये वाली जो रेजिस्टेंस है ना, तो मैंने एंट्री पॉइंट के हिसाब से ये बात करी थी कि जब भी अगर एंट्री के बारे में अगर बात करें तो मुझे लगता है कि ये वाली जो रेजिस्टेंस है जैसे ही क्रॉस हो जाएगी 44.54 के, मतलब, अ, आप ये सोच लीजिए कि 45 जैसे ही दिखने लग पड़ेगा हमें स्टॉक का प्राइस ट्रेड करता हुआ, मुझे लगता है फिर एंट्री का बनाने का मज़ा भी आएगा एंड एंट्री मुझे लगता है फिर थोड़ा सा कंफर्मेशन के साथ हम बना भी सकते हैं। ठीक है, तो आगे का डिस्कशन करने से पहले हम एक बार बीएसई पे चलते हैं। तो बीएसई, बीएसई पे देखिए लॉन्ग टर्म, अ, स्टेज वन पे आ चुका है एंड उम्मीद थी कि शायद इसका प्राइस बैंड चेंज होगा, तो एक बार उसको हम चेक कर लेते हैं। सो आई चेक्ड एंड, uh, अभी प्राइस बैंड का जो है ट्वेंटी फिफ्थ का वो आया नहीं है, अभी ट्वेंटी फोर्थ का ही आया है, तो ये अपडेट नहीं हुआ है। अगर अपडेट हुआ तो मैं डेफिनेटली आपको बता दूंगी, कमेंट सेक्शन में थोड़ा सा नज़र रखूंगी एंड आप भी नज़र रखिएगा, यहाँ पे भी अपडेट हो ही जाएगा अगर अपडेट हुआ तो, बट चांसेस मुझे थोड़े से, अ, पता नहीं है, आई डोंट नो, फिफ्टी फिफ्टी लग रहे हैं। अभी न्यूज़ की बात करें तो न्यूज़ ऐसा सच कोई भी नहीं है जो इसके प्राइस के अप या डाउन मूव में किसी तरीके की मदद करेगी। तो अभी के लिए डिलीवरी परसेंटेज की बात करें तो 66.64% आया हुआ है इसका डिलीवरी परसेंटेज आज।
तो चलिए चलते हैं इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए, हमने हमेशा बात करी है कि कोई भी स्टॉक है वो 60 जब क्रॉस करता है, रेंज शिफ्ट जब करता है तो वो टेस्ट करने ज़रूर आता है फिर 60 पे एंड टेस्ट करने के बाद जाता है। तो ये जो कैंडल बनी थी ट्वेंटी जून की, ट्वेंटी जून को हमने बात ये ज़रूर करी थी कि हो सकता है कि ट्वेंटी फर्स्ट को हमें वो वाले मूव नाम दिखे जो हम देखना चाहते हैं, क्योंकि ये हो सकता है आरएसआई टेस्ट करने आए एंड कहीं ना कहीं हुआ भी वैसा ही। दूसरा हमने ट्वेंटी फर्स्ट को ये बात करी थी उसके आफ्टर मार्केट की ये वाले रेजिस्टेंस को क्रॉस करना थोड़ा सा मुश्किल का काम होगा। अगर वॉल्यूम काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ गया तब तो ये कर जाएगा, अगर वॉल्यूम नहीं आया स्ट्रॉन्ग तो इसको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है एंड वही हमें यहाँ पे देखने को मिला है। तो अभी के लिए वॉल्यूम की बात करें तो 1.59 मिलियन का वॉल्यूम आज आया है। तो रेड कैंडल पे जो था पहले 2.82 मिलियन का आया था, काफ़ी स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम आया था एंड उससे पहले ग्रीन कैंडल पे हमें 2.50 मिलियन का था। तो थोड़ा सा देखिए वॉल्यूम तो ऑफकोर्स कम आया है, बट uh, मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा सस्टेन करेगा क्योंकि अब एसएम की ये सर्विलांस से भी निकलने वाला है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे अकोमुलेट लोग कर रहे हैं एंड ये स्टॉक जैसे ही सर्विलांस से निकलेगा तो ऐसा नहीं है कि टेन परसेंट का या ट्वेंटी परसेंट का प्राइस बैंड हुआ तो रातों रात ये स्टॉक बड़ा अच्छा हो जाएगा और भाग जाएगा एकदम से। बट येस, ये ज़रूर चीज़ है कि काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है तो थोड़े बहुत मूव हो सकता है हमें देखने को यहाँ पे कुछ मिले। ठीक है, तो एक बार वीकली कैंडल चेक कर लेते हैं। हालांकि वीक का एक ही दिन हुआ है बट फिर भी एक बार थोड़ा सा कुछ चीज़ें समझ आ जाती हैं। तो वीकली कैंडल अगर हम चेक करें यहाँ पे तो हमें क्या देखने को मिल रहा है, तो हमें यहाँ पे अभी तो स्टॉक हमें बिल्कुल बायर्स के हाथ में ही देखने को मिल रहा है एंड ये एक अच्छी बात है। एंड यहाँ पे अगर हम देखें, जस्ट अ सेकेंड, इसको थोड़ा साइड करते हैं, मुझे लग रहा है यहाँ पे कुछ स्पिनिंग टॉप बनता हुआ दिख रहा है, एक बार इसको डिलीट ही कर लेते हैं। तो यहाँ आई एम सो सॉरी, ये दूसरा ही डिलीट कर दिया। ओके, तो यहाँ पे यस हमें स्पिनिंग टॉप सा बनता हुआ दिखा है, वो अभी हमने जूम नहीं किया तो उस पर हमें दिखाई नहीं दे रहा है। स्पिनिंग टॉप बनता हुआ दिखा है। एंड दूसरा यहाँ पे आ, ये भी बात करी थी मैंने कि आरएसआई जब यहाँ पे रेंज शिफ्ट करेगी तो इसको भी हिकअप देखने पड़ेंगे, यहाँ पे हर्डल्स आएंगे एंड वो भी एक चीज़ है, थोड़ा सा ये भी रेंज शिफ्ट करके एक बार सस्टेन कर जाए तो मुझे लगता है फिर हमारा जो बॉल होगी वो हमारे कोर्ट में होगी और कोस्ट थोड़ा सा क्लियर होगा तो हम वहाँ पे फिर प्ले कर सकते हैं। तो एक बार चलते हैं अगेन इसके कैंडल पे एंड यहाँ पे यस यह हमें डेफिनेटली स्पिनिंग टॉप आज देखने को मिला है एंड स्पिनिंग टॉप होता है ट्रेंड रिवर्सल एंड यहाँ पे कोई ऐसे छोटे छोटे टुक टुक मूव तो मिले हैं बट कहीं ना कहीं साइडवेज ही मार्केट है, तो मुझे लगता है ट्रेंड रिवर्सल का यहाँ पे काम कर सकता है एंड यहाँ पे हमें थोड़ा सा ये स्टॉक ऊपर की दिशा में जाता हुआ दिख सकता है। ठीक है, तो जस्ट अ सेकेंड, जो हम टारगेट लेके चले थे उनको पहले लगा लेते हैं। सो, काफ़ी ज़्यादा हमें जाना पड़ेगा, राइट। तो अभी चलते हैं हम डेज़ पे। ओके, तो ये जो टारगेट लेके चले वो मंथ एंड के हैं, वो मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। सो, अभी के लिए यही एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। एंड एंट्री पॉइंट से देखें तो एंट्री पॉइंट से मैं बता चुकी हूँ, जैसे ही ये ऊपर जाएगा तो हम बहुत अच्छे से एंट्री बना सकते हैं। ठीक है, तो रेस्ट आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।